हेलो फ्रेंड, Vinita ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ makarsankranti स्पेशल तिल और गुड़ के लड्डू। ये बहुत जल्दी और आसानी से बन जाता है। तो फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा निवेदन है, अपना चैनल Vinita ब्लॉग को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। makarsankranti स्पेशल तिल लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी तिल ले लिया है। ये ग्राम में 250 ग्राम है और जितना ही तिल है उतना ही गुड़ ले लिया है। यहाँ पर मैंने पैन को गरम कर लिया है। अब पैन में तिल को डालकर लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार इसी तरीके से चलाते हुए हल्का कलर चेंज होने तक और तिल को फूलने तक भून लेंगे। तिल को हमें बिल्कुल ज़्यादा नहीं भूनना है। अगर तिल ज़्यादा डार्क हो गए तो तिल का स्वाद कड़वा हो जाएगा और तिल लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। तिल भून चुका है, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैंने फिर से सेम पैन को गरम कर लिया है। अब यहाँ पर ये गुड़ को डाल देंगे और 2 चम्मच पानी डालकर गुड़ को लो फ्लेम पर मेल्ट करेंगे। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। यहाँ पर फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। इस स्टेज पर हम डालेंगे 1 चम्मच घी। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं गुड़ का कलर चेंज हो गया है। अब इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही चाशनी को हम पानी में डाल रहे हैं तो ये एक जगह इकट्ठी हो गई है और आराम से हाथों में आ रही है। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके हम डालेंगे 1 पिंच बेकिंग सोडा, यानी खाने वाला सोडा। बेकिंग सोडा से लड्डू सॉफ्ट बनते हैं, तो बढ़िया से सोडा को मिक्स करके फिर हम ये तिल और मूंगफली को ऐड करेंगे। मैंने पहले से ही मूंगफली को रोस्ट करके मोटा कूट लिया था। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसका फटाफट से बिना देर किए लड्डू बना लेते हैं। तो यहाँ पर हाथों पर थोड़ा सा पानी लगा लें, फिर इस मिश्रण को हाथों में इस तरह से लेकर गोल शेप दे दें। इसी तरह से सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल गोल लड्डू तैयार हो गया है। इसी तरह सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लें। तो ये हमारा super tasty Makar Sankranti special तिल और गुड़ के लड्डू जो हैं बनकर तैयार हो गए। इसे मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है लड्डू, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला। तो आप इसे makarsankranti पर ज़रूर ट्राई कीजिए।